साथियों नमस्कार। मैं यद्यपि इस समय रात में लखनऊ में सप्तपर्णी वृक्ष है, जिसका विवरण काफ़ी प्राचीन साहित्यों में भी मिलता है, ग्रंथों में मिलता है। मैं उस वृक्ष के नीचे खड़ा हूँ और वास्तव में प्रकृति की दृष्टि से कुछ विमोचन भी कर रहा हूँ, विश्लेषण भी कर रहा हूँ, परीक्षण कर रहा हूँ कि वास्तव में जैसे इस समय अयोध्या पावन नगरी में दीपावली में कई रिकॉर्ड बन गए। बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है। भगवान के लीलाओं में उत्साह होना ही चाहिए। अगर उत्साह नहीं होगा तो निराशा समाज में फैल जाएगी और डिप्रेशन फैल जाएगा और मनोरोगों की बाढ़ आ जाएगी। यदि वास्तव में आपने उत्साह और खुशी और आनंद में थोड़ी बहुत कमी अगर ला दी, क्योंकि ये जो क्लाइमेट चल रहा है, जो जोग्राफिकल पोजीशन चल रही है, ये उत्साह की प्रतीक है। यदि उसमें आप भागीदार नहीं हुए तो आपको ये शारीरिक विकार आना ही आना है। लेकिन मूल प्रश्न तो हमारा जो चैनल है वो प्रकृति और पर्यावरण और नेचर पर समर्पित है और उसका विश्लेषण करता है। जैसे दो रिकॉर्ड बने अयोध्या में, एक तो आरती का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना कि इतने अधिक समूह में लोग इकट्ठे हुए, बहुत खुशी की बात है। और वहाँ घी और शुद्ध कड़ुआ तेल के सरसों के तेल के दीपक जलाए गए, वो भी अब पता पड़ा है कि लोगों ने तेल चोरी कर लिया। बताइए कितना निम्न स्तर हो गया है लोगों का। दीपक के तेल चोरी कर लिए चोरों ने। ये आप, ये अंदरूनी बात हम बता रहे हैं आपको। तो अब देख लीजिए कितनी निंदनीय बात है, लेकिन सबको जागरूक होना पड़ेगा, तब आप ये तेल की भी रक्षा कर पाएंगे इस देश में। ये इस बात का प्रतीक है, हमको बता रहा है। अब बाहर से आपके मकानों में लहरें लगी हैं, वो चोरी हो जाएंगी, हो रही हैं, तो भाई आपको लठ लेके तैयार रहना पड़ेगा। हाँ, बिगड़ लठ के आप अपनी रक्षा नहीं कर पाओगे, ना अपने परिवार की, ना समाज की, ना देश की, और ना एक किसी की रक्षा कर पाओगे। दीपावली का ये भी संदेश है। जब अयोध्या में ये हो रहा है तो और कहाँ होगा, जहाँ इतना पुलिस फोर्स है। तो लठ लेकिन आप रखोगे तो दहशत से सब कंट्रोल हो जाता है। अच्छा, तीस दूसरी चीज़ ये कि फिर जो है वो रिकॉर्ड बना दीपक जलाने का, तो ये भी एक अच्छी बात है भाई, प्रकाश तो होना ही चाहिए। लेकिन उसी के साथ अगर पेड़ पौधों का भी रिकॉर्ड बन जाता है, जैसे अब प्रकाश एकादशी मतलब प्रकाश दीपावली आएगी, उस दिन बन भाई इस दीपावली में तो अयोध्या में प्रोग्राम होते हैं, और प्रकाश दीपावली में भगवान शिव और माँ गंगा जी की पूजा होती है और वहाँ भी दीपोत्सव होता है। हो दीपोत्सव, लेकिन क्या इसी के अनुपात में वृक्ष भी लगाए जा रहे हैं? लेकिन वृक्ष का अगर आप वो करें तो जो है वहाँ खजूर के पेड़ लगाए जा रहे हैं, खजूरियाँ लगाई जा रही हैं, ताड़ के पेड़ लगाए जा रहे हैं। दारू बनाना है क्या?
क्या सरकार अब दारू वाले पेड़ लगाएगी? और ये पेड़ तो गाँव के किनारे उगा करते थे, पहले भी आप अपने गाँव में पहुंचिए, ज़रा मन से, विचार से पहुंचिए। वैसे तो आप गाँव भूल गए हैं। भाई <laughs> हाँ गाँव में कुल देवता, कुल देवी सब भूल रहे हैं। चकाचौंध, बाज़ार के चकाचौंध में, रील बनाने के चक्कर में, फोटोग्राफी के चक्कर में। अरे पहले हम सजते किसके लिए थे? अच्छे कपड़े, नए कपड़े किसके लिए पहनते थे? भगवान की पूजा के लिए। और आज हम कपड़े का और भाव और दीपावली में तैयारी होने का भाव ये हो गया है कि हमें फ़ोटो खिंचाना है और रील बना के फ़ोन में डालना है। ये उद्देश्य हो गया है। अब देख लीजिए, क्या आप सब अपने पुराने पूर्वजों से मतलब जो बड़े भाई हैं और सबसे आपकी वार्ता हुई? क्या सभी के साथ बैठ के व्यंजन बने, पकवान बने घर में कि ऑनलाइन हाँ कौन कौन आजकल मोटरसाइकिल से आ जाते हैं सामान लेके। तो अगर वो आप प्रवृत्ति अपना रहे हैं तो सामूहिकता कहाँ से आएगी? संगठन में शक्ति कहाँ से आएगी? और वृक्ष आप लगा नहीं रहे हैं। देखिए, मैं जो ये विचार आ रहे हैं, ये सप्तवर्णी वृक्ष के नीचे आ रहे हैं और वहीं से मैं पेड़ को भी आप पहले देखिए और ज़रा हमारी बात सुनिए। साथियों, नमस्कार। इस समय रात का दस बज रहा है और मैं खड़ा हुआ हूँ सप्तपर्णी पेड़ वृक्ष के नीचे। ये सप्तपर्णी वृक्ष है और इसके जो ये फूल हैं, ये रात में ही खिलते हैं और इनकी इतनी मीठी मीठी खुशबू होती है कि ये महक चारों तरफ़ फैल जाती है और बहुत ही ये आकर्षण होता है। इसको ब्लैक बोर्ड ट्री भी कहा जाता है। इसके पत्ते भी बहुत ही आकर्षित होते हैं और फूल रात में खिलते हैं। दिन में यद्यपि ये फूल खिले तो रहते हैं, लेकिन दिन में इनमें खुशबू नहीं होती, कोई महक नहीं होती। ये रात में ये तो जादू है इसका कि रात होते ही इसमें महक और खुशबू चालू हो जाती है और भीनी भीनी खुशबू चारों तरफ़। और लखनऊ राजधानी में इस इन पेड़ों की मात्रा बहुत अधिक है, इसलिए पूरा लखनऊ महक जाता है। और सबसे संयोग की बात यह है कि ये दीपावली के आसपास ही खिलता है और इसमें दिसंबर माह तक ये आपको फूल लदे हुए मिलेंगे और दिसंबर तक ही इसमें खुशबू रहती है। इसके बाद फूल तो खिलते हैं, लेकिन उन फूलों में खुशबू गायब हो जाती है। यही है प्रकृति का वरदान।
अब इसी माध्यम से मैं और थोड़ा ध्यान आकर्षित कर, करना चाहूँगा कि आज अयोध्या नगरी और काशी विश्वनाथ में बताइए मिडवे पर जहाँ इन पेड़ों को लगना चाहिए जो खुशबू और सुंदरता में बेजोड़ हैं, उनकी जगह खजूर और खजूरिया के पेड़ लगा दिए गए हैं। ये वास्तव में एक बेमेल वो किया गया है। खजूर और खजूरिया गांव में यदि आपको कहीं दिखाई देंगे तो गांव के बाहर लगाए जाते हैं और शहरों और आबादी के बीच में तो ये दिव्य पौधे लगाए जाते हैं। देखिए, मैंने सप्तपर्णी पेड़ को आपको दिखाया और फूलों की महक इतनी आनंदित होती है। हाँ, थोड़ा वास्तु की दृष्टि से आप समझ लें, वास्तु की दृष्टि से इस पौधे को अपने मकान के सामने ना लगाएं। क्यों? अब आप भी प्रश्न करेंगे कि ऐसा क्यों भाई, पेड़ तो पेड़ ही है। हाँ, क्योंकि ये जब दो महीने इनकी फूल की महक जब फैलती है तो उस फूल की महक में एक नशा होता है और उससे सुसुप्तावस्था आती है, नींद आती है। हाँ, ऐसे ही नहीं हम खोज कर रहे हैं, ऐसे ही नहीं हम शोध कर रहे हैं। हम वृक्षों पे, हम और हमारी trust Ram Raksha foundation trust triple nine Lucknow के जो सदस्य लोग हैं, उसमें वैज्ञानिक भी शामिल हैं, वो इन पेड़ पौधों की प्रकृति की खोज कर रहे हैं और हम अपने मूल पुराने शास्त्रों और ग्रंथों से निकाल रहे हैं इन चीज़ों को। तो अगर आप इन, इसकी महक के बीच में रहेंगे तो आपको आलस आएगा और जो है आपको सांस लेने में भी परेशानी होगी, क्योंकि इतनी महक तीव्र होती है इसकी। हाँ, तो ये बात देख ली। लेकिन अब ये बताएं कि अयोध्या और बनारस कैसे महकेगा जहां कांटेदार पेड़ लगाए जा रहे हैं। क्या सरकार, क्या सरकार के जो उत्तरदायी लोग हैं या संस्थाओं के उत्तरदायी लोग हैं, वो कोई नशा किए रहते हैं क्या? भाई बताइए, खजूर और खजूरियाँ गांव के अंदर नहीं लगाई जाती हैं, वो अपने आप स्वाभाविक रूप से गांव के बाहर ही उगती हैं। ये भी आप देख लीजिए, और उनको शहर के बीच में लगाया जा रहा है। मतलब पर्यावरण की ऐसी तैसी की जा रही है। जनता का पैसा कहाँ खर्च किया जा रहा है, इसको कोई देखने वाला नहीं। और वो क्या ऑक्सीजन देंगे, क्या वो और कोई विशेष अच्छी गैस देंगे? हैं, दिव्य पौधे, पीपल है, पाखर है, बरगद है, बेल वृक्ष है, जामुन वृक्ष है, आम वृक्ष है, अमलतास है। फूलों के लिए अगर आपको लगाएं, आप वो गिला चंपा लगा सकते हैं। चंपा लखनऊ में देखिए कितने सुंदर अच्छे लगे हैं गोमती नगर में। हाँ, तो बताइए, इसलिए भाई ये हमारा विशेष ब्लॉक बना है प्रकृति पर्यावरण संरक्षण की जागरूकता व संरक्षण संवर्धन के लिए, क्योंकि अगर आप अच्छे पौधे लगाएंगे तभी आपको प्राणवायु ऑक्सीजन प्राप्त होगी। और ये जनता का पैसा है, एक एक पैसे का मूल्यांकन होना चाहिए, क्योंकि एक पौधा लग जाने के बाद पचास से सौ साल सेवा करता है, निस्वार्थ।
तो भाई पैसे का सदुपयोग हो। माननीय मुख्यमंत्री जी महोदय, जब आप इतने श्रेष्ठतम कार्य कर रहे हैं तो प्रकृति पर्यावरण के लिए भी श्रेष्ठतम कार्य करिए, कराइए अपने उत्तरदायी लोगों से और जांच कराइए कि ये अयोध्या और बनारस में, मैं बनारस भी गया हूँ, अयोध्या भी गया हूँ, और कई कई किलोमीटर खजूर और खजूरिया के पेड़ लगाए गए हैं, ताड़ के पेड़ लगाए गए हैं दारू के लिए। भाई हम तो विरोध करेंगे, क्योंकि हम पर्यावरण के महत्व को समझ रहे हैं कि भविष्य में पर्यावरण कैसे ठीक होगा। दुनिया में सबसे बड़ी समस्या ना सांप्रदायिक है, ना आतंकवाद है, ना धार्मिक उन्माद है। सबसे बड़ी समस्या प्रकृति, पर्यावरण और जलवायु, क्लाइमेट और ग्लोबल वार्मिंग की है। इसके लिए जागरूक होना चाहिए चक चक जन जन को। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। छठ की, छठ पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। अब चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही डालें भाई। बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल प्रकृति, छठ जो पर्व है ये प्रकृति को समर्पित है, भगवान सूर्य को समर्पित है। अगर आप नहीं करते हैं तो अवश्य करिए, इसकी जानकारी करिए और प्रकृति के साथ जुड़िए।